नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी प्लस, मैं हूं दीपक यादव। आज के इस शो में हम बात करने वाले हैं रियल एस्टेट से जुड़े तीन टॉपिक की। हम बात करेंगे भारत में SM REITs की ग्रोथ के चलते ऑफिस सेक्टर में बन रही डिमांड की। इसी के साथ जानेंगे grade A flexible work space की बढ़ती सप्लाई के बारे में, कैसे मैनेज्ड ऑफिस सॉल्यूशन ने 2020 के बाद तेजी से ऑफिस स्पेस में अभूतपूर्व बदलाव किए हैं। और आगे बात करेंगे नेट जीरो कार्बन की दिशा में रियल एस्टेट की रफ्तार कैसी है, क्या हो रहा है और क्या किए जाने की जरूरत है। तो सबसे पहले बात सीबीआरई की एक रिपोर्ट की। भारत में small medium real estate investment trust का बाजार तेजी से बढ़ रहा है। प्रॉपर्टी कंसल्टेंट सीबीआरई का अनुमान है कि 2026 तक भारत में SM REITs का बाजार 60 अरब यूएस डॉलर से अधिक का होगा। जाहिर तौर पर आपको इनको ऑफिस की दरकार होगी, ऐसे में ऑफिस स्पेस की ज़बरदस्त मांग बनेगी। अनुमान है कि SM REITs की ज़रूरत को देखते हुए 300 मिलियन वर्क फीट से अधिक ऑफिस स्पेस का संभावित बाजार नजर आ रहा है। ऐसे में यह समझना ज़रूरी है कि रियल एस्टेट के इस वर्टिकल में किस तरह के मौके बनेंगे, SM REITs की ग्रोथ को कौन से फैक्टर्स हैं जो ड्राइव करेंगे, किन शहरों में निवेश बढ़ेगा और आम रियल एस्टेट निवेशक के लिए कहां बेस्ट अपॉर्चुनिटी बनती दिख रही है। इन सबको बताने के लिए हमारे साथ हैं Abhinav Joshi, head of research India Middle East and North Africa CBRE से। अभिनव जी, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपके रिपोर्ट की की फाइंडिंग्स क्या हैं, अभी ऑफिस स्पेस का बाजार का जो साइज है वो क्या है, सप्लाई और डिमांड का बैलेंस कैसा है और आगे कैसी मांग बनती दिख रही है।
Small and medium enterprises REITs की जो गाइडलाइंस हैं वो पहली बार सेबी ने मई 2023 में लॉन्च करी थी पब्लिक फीडबैक के लिए। फिर तकरीबन छः महीने बाद यानी कि नवंबर 2023 में उन्होंने गाइडलाइंस को अकोमोडेट किया लार्जर रीट गाइडलाइंस में, और मार्च 2024 में यानी साल के शुरुआत में उन्होंने ये गाइडलाइंस नोटिफाई कर दी थी। जो छोटे निवेशक हैं वो इन अपॉर्चुनिटीज को जो है एक्सप्लोर कर पाए, उसके लिए SM REITs का ये फ्रेमवर्क लाया गया। तो हमारी रिपोर्ट एसेंशियली इस फ्रेमवर्क पर ही फोकस करती है, क्या गाइडलाइंस हैं जो ट्रेडिशनल रीट्स हैं, क्योंकि चार रीट्स ऑलरेडी ऑपरेशनल हैं भारत में, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट जो कि 2019 से लेकर अब 2024 लगभग पांच साल में चार रीट्स आ चुके हैं, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। तो उनसे कैसे फर्क है SM REITs, क्या क्या एंट्री बैरियर्स हैं, ट्रांसपेरेंसी और इन्वेस्टर ग्रीवेंस के लिए क्या प्रोविजंस हैं, और मार्केट कितनी बड़ी है। अगर हम भारत की ऑफिस रियल एस्टेट मार्केट को देखें तो ये तकरीबन 800 मिलियन स्क्वायर फीट से भी ज्यादा है। 845 मिलियन स्क्वायर फीट मैं कहूँगा एग्जैक्ट फिगर है टॉप सेवन सिटीज में।
इसमें से तकरीबन 300 मिलियन स्क्वायर फीट से ज्यादा ऐसा कंप्लीटेड रियल एस्टेट है जो SM REITs में आ सकता है। ये वो एसेट्स हैं जो तकरीबन एक लाख स्क्वायर फुट से लेकर 10 लाख स्क्वायर फुट तक के एरिया की हैं, जो कि SM रीटेबल हैं। इसके अलावा आने वाले दो सालों में 2026 के अंत तक और 50 मिलियन स्क्वायर फीट का स्टॉक आ सकता है SM REITs में और इसका ओवरऑल पोटेंशियल अराउंड 60 बिलियन डॉलर्स है। मेरे हिसाब से जिस तरह से commercial real estate market India की परफॉर्म कर रही है, जहां ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिक कंसर्न्स हैं, रिसेशन को लेकर जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हैं, उसके बजाय भारत की ऑफिस रियल एस्टेट मार्केट बहुत ही एक स्टेबल परफॉर्मेंस है पिछले चार सालों से पोस्ट कोविड अगर देखें।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
Occupiers generally global corporates, global capability centres हों या फिर भारतीय कॉर्पोरेट्स हों, वो अपना पूरा जो कमर्शियल रियल एस्टेट में फुटप्रिंट है वो एक्सपैंड कर रहे हैं और लीजिंग डिमांड बहुत स्ट्रांग है। इनफैक्ट पहले छह महीने में सेकंड हाईएस्ट लीजिंग है 2019 के बाद, तकरीबन 32 मिलियन स्क्वायर फीट की, और हो सकता है 2024 के ओवरऑल लीजिंग जो है वो अब तक की ऑल टाइम हाई हो।
अभिनव जी, आपका अनुमान है कि अगले दो साल में SM REITs का बाजार 60 अरब यूएस डॉलर के से अधिक होगा। क्या फैक्टर्स हैं जो इस सेगमेंट को ड्राइव कर रहे हैं?
देखिए, सबसे बड़ा फैक्टर है जिस तरह से हमारी अर्थव्यवस्था ग्रो कर रही है। जो छोटे निवेशक हैं, आपने देखा ही होगा कि म्यूचुअल फंड मार्केट किस तरह से एक्सपैंड करी है पिछले 10-15 सालों में, हमारी स्टॉक मार्केट की वैल्यूएशन किस तरह से एक्सपैंड करी है। तो छोटे निवेशक हमेशा डाइवर्सिफिकेशन चाहते हैं, वो अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज चाहते हैं जहां पर वो निवेश कर सकें। रीट्स में सरकार ने बजट के दौरान कैपिटल गेन्स का जो असेसमेंट है उसमें भी थोड़ा लीवे दिया था। तो मेरे हिसाब से ये एक डाइवर्सिफिकेशन अपॉर्चुनिटी है जिस वजह से ये SM REITs का जो गाइडलाइंस है वो लाई गई हैं। तो जो निवेशक फिजिकली इन एसेट्स में इन्वेस्ट नहीं कर सकते लैक ऑफ नॉलेज या उनकी हाई वैल्यूएशन की वजह से, वो SM REIT के थ्रू रियल एस्टेट सेक्टर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जिस तरह से ये मार्केट एक्सपैंड करी है और जिस तरह से रीट मार्केट का परफॉर्मेंस रहा है पिछले पांच से दस सालों में, I think ये उसका नेक्स्ट स्टेप था जहां सरकार ने या सेबी ने आप कहें ये गाइडलाइंस लाए हैं और मार्केट को थोड़ा और डेमोक्रेटाइज किया है।
अभिनव जी, रियल एस्टेट की जब हम बात करते हैं तो मोटे तौर पर सात आठ शहरों का जिक्र होता है। एमएस रीट की ग्रोथ स्टोरी कोई दो या चार साल की नहीं है, पोटेंशियल भरपूर है। तो आने वाले एक दशक की अगर हम बात करें तो कौन से शहर इस ग्रोथ को भुनाते हुए दिख रहे हैं?
अगर हम ओवरऑल इवैल्यूएशन करें टॉप सेवन सिटीज का, तो जाहिर सी बात है दिल्ली, एनसीआर, मुंबई और बैंगलोर ऐसे तीन बड़े शहर हैं जहां पर आपको काफी ऐसा रियल एस्टेट स्टॉक दिखेगा और आने वाले दो से पांच सालों में भी यही वो तीन मेजर गेटवे सिटीज जो मानी जाती हैं जहां पे एक्सपेंशन होगा। लेकिन अपॉर्चुनिटीज हैदराबाद, चेन्नई, पुणे, कैलकाटा और छोटे शहर जैसे कि अहमदाबाद हो या कोयम्बटूर हो या चंडीगढ़, जयपुर, लखनऊ, भुवनेश्वर, पटना, इन सब में भी अगर सही एसेट्स हैं जो कि बिल्टअप हैं, जो कि लीज्ड हैं और निवेशक चाहते हैं उनमें इन्वेस्ट करना, तो I am sure SM REIT framework इन शहरों में भी फैलेगा। बट जाहिर सी बात है मेजर जो शेयर होगा वो दिल्ली एनसीआर, मुंबई और बैंगलोर का ही होगा।
अभिनव जी, जब कोई इंडस्ट्री बढ़ती है तो साथ में कई सपोर्टिंग इंडस्ट्री को भी इसका फायदा होता है, तो वो सपोर्टिंग इंडस्ट्री कौन सी है? साथ ही एक आम निवेशक जो रियल एस्टेट को निवेश के तौर पर देखता है उनके लिए कहां मौके बन रहे हैं?
अपॉर्चुनिटीज तो पूरे सेक्टर के लिए हैं। रियल एस्टेट सेक्टर को अगर SM REIT से बढ़ावा मिलता है तो मैं एक जेनेरिक स्टेटमेंट बोलूंगा कि RealEstate SectorOverall भारत का तकरीबन 250 से भी ज्यादा एंसिलरी इंडस्ट्रीज को सपोर्ट करता है। और अगर SM REITs के आ जाने से और अगर पहले 2-3 SM REITs सफल होते हैं, काफी छोटे या मिड स्केल के डेवलपर्स इनकरेज होते हैं अपनी एसेट्स को SM REITs में लाने के लिए, तो जो कंप्लीशन और डेवलपमेंट का जो एक पूरा साइकिल है और लीजिंग का और सेल परचेज का पूरा एक साइकिल है, उसमें बढ़ोतरी होगी। तो वहां पर फिर कंस्ट्रक्शन मटेरियल इंडस्ट्री को भी फायदा होगा, वहां पे ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री को भी, वहां लॉजिस्टिक्स को भी फायदा होगा, एंसिलरी इंडस्ट्रीज को बढ़ावा मिलेगा। और चूंकि वैल्यूएशन की रिक्वायरमेंट है, ड्यू डिलिजेंस की रिक्वायरमेंट है, तो जाहिर सी बात है जो आपकी लीगल फ्रेटर्निटी है, जो रियल एस्टेट कंसल्टिंग फ्रेटर्निटी है, जो इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी फ्रेटर्निटी है, वहां पर भी नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी।
SM REITs के लिहाज से समय अनुकूल है, एक नहीं मल्टीपल फैक्टर्स हैं जो SM REITs की ग्रोथ को सपोर्ट कर रहे हैं। रिटेल निवेशकों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अच्छी बात यह है कि बड़े शहरों के साथ अहमदाबाद, चंडीगढ़ समेत तमाम टीयर टू शहरों में अच्छे मौके बनते दिख रहे हैं। बहुत शुक्रिया करेंगे आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए अभिनव जी। और अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। देश में कमर्शियल रियल एस्टेट में शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। टॉप आठ शहरों में grade A flexible workspace की सप्लाई अट्ठावन मिलियन स्क्वायर फीट पहुंच गई है। इसका बड़ा कारण है मैनेज्ड ऑफिस सॉल्यूशन, जो कि 2020 के बाद तेजी से उभरते नजर आए हैं। इसको और बारीकी से देखें तो 2024 की पहली छमाही में फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस में 50 लाख वर्ग फीट की नई सप्लाई आई है। 2021 से 2024 की पहली छमाही के बीच भारत में साढ़े चार लाख Flex सीटें लीज पर दी गई हैं, जो कि पिछले साढ़े तीन साल में सालाना 35 परसेंट से अधिक की ग्रोथ है। ऐसे में कुशमैन एंड वेकफील्ड की एक रिपोर्ट है जो फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस के आंकड़े पेश कर रही है। रिपोर्ट की बारीकियां बताने के लिए हमारे साथ हैं Ramita Arora, MD Bengaluru and head Flex India, Cushman and Wakefield से। बहुत स्वागत है आपका रमिता जी Zee Business पर। सबसे पहले तो ये बताइए कि सामान्य वर्क स्पेस से फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस कितना अलग है, क्या आपकी रिपोर्ट की insights हैं और क्या सिमिलरिटीज हैं Flex वर्क स्पेस में और नॉर्मल वर्क स्पेस में?
अगर आप रेगुलर ऑफिस देखें तो उसकी लीज की टर्म होती है करीबन तीन से पाँच साल। यहाँ पर आपको एक से तीन साल के बीच में भी फ्लेक्सिबल अपना ऑफिस मिल जाएगा जो बिल्कुल आपका होगा। उसके अलावा अगर देखा जाए तो आपको जो भी कंपनीज को चाहिए होता है, जैसे कि आजकल कंप्लायंसेस बहुत बहुत ज्यादा हैं, कंपनीज को कंप्लायंट रहना पड़ता है, not only local compliances but global compliances भी बहुत ज्यादा हैं, वो सारा का सारा ये कंपनीज आपको प्रोवाइड करती हैं फ्रॉम योर पर्सपेक्टिव। दूसरी अगर हम देखा जाए तो ये भी बोल सकते हैं कि this is a single cheque payment. अगर आपको फिट आउट करने हैं, आपको फैसिलिटीज को मैनेज करना है, यूटिलिटीज के पैसे देने हैं, ये सारा का सारा एक चेक में आप सर्विस प्रोवाइडर को देंगे और वो सर्विस प्रोवाइडर आपकी सारी रियल एस्टेट की स्ट्रेस, रियल एस्टेट की सोल्यूशन का ध्यान रखेगा। तो चाहे छोटी कंपनी हो चाहे बड़ी कंपनी हो, आपको अपनी टीम क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। ये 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 इनकी टीम आपकी एक्सटेंडेड टीम की तरह काम करके आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। So these are some of the differences and some of the benefits जो आपको आज की डेट में फ्लेक्सिबल सॉल्यूशन प्रोवाइडर्स प्रोवाइड करते हैं under flexible offices, managed office solutions. और पिछले दस साल में 58 मिलियन स्क्वायर फीट एट सिटीज में अब ये हो चुका है। Uh, सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो बैंगलोर अभी सबसे आगे है, उसके uh, उसके बाद दिल्ली एनसीआर, फिर पुणे, हैदराबाद एंड फिर मुंबई। बाकी दूसरी सिटीज भी जैसे है कोलकाता है, चेन्नई है, ये भी अब बढ़ रहे हैं पर ये अभी टॉप फाइव में नहीं पहुंचे हैं। टीयर टू, टीयर थ्री सिटीज भी आ, आ, देख रही हैं ये एक्शन, क्योंकि वहां पर रियल एस्टेट मिलना कुछ आसान नहीं है, सो वहां पर भी ये एक्शन दिखने लग गया है, वो भी आ रहा है। Over the years managed office अब आज का जो सोल्यूशन है वो हो गया है। ये साढ़े चार से पांच लाख सीट्स पिछले चार साढ़े चार साल में, सॉरी साढ़े तीन साल में ट्रांजैक्ट हो चुकी हैं। ये कंपनीज की डिमांड है, very high demand that we are seeing and this is only increasing.
Ramita ji, क्या कारण है कि फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस को बढ़ावा मिल रहा है? कौन से सेक्टर फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस को अधिक महत्व देते दिख रहे हैं?
देखा जाए तो आजकल कोई भी कंपनी से आप बात करें तो everybody is in hybrid working mode. ये मैनेज्ड ऑफिस सॉल्यूशंस आपको हाइब्रिड वर्किंग के लिए इजी सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। सो दैट्स बिकमिंग एक फैक्टर जो इसको पुश कर रहा है। uh, अगर आप देखा जाए तो कंपनीज के अब एक मेन ऑफिसेज हैं और then they are providing hybrid solutions जहां पर प्रोफेशनल आपको इंफ्रास्ट्रक्चर मिल जाता है for your employees to go and work. दूसरा रीजन आप ये कह सकते हैं कि there has been decentralization as well. Managed office solutions आपको टीयर वन में भी मिलेंगे, टीयर टू में भी मिलेंगे, टीयर थ्री में भी मिलेंगे। अगर हम सेक्टर्स पे आए तो um, IT sector is leading, करीबन 40 से 50% तो ग्रोथ आपकी, सॉरी डिमांड आपकी IT sector से आ रही है। उसके बाद पिछले 2-3 साल में हमने देखा है कि engineering and manufacturing is catching up. अभी इंजीनियरिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग करीबन 20 से 30% डिमांड पे आ गया है मैनेज्ड ऑफिसेज की। एंड uh, तीसरा सेगमेंट जो है वो है आपका बीएफएसआई और मैनेज प्रोफेशनल सर्विसेज, जैसे आपकी कंसल्टिंग सर्विसेज होती हैं, ये अब करीबन 10 से 15% के बीच में ये इस सेगमेंट में डिमांड क्रिएट कर रहे हैं।
Okay.
So and all the segments are growing, so this industry will also grow.
Ramita ji, cost wise अगर हम समझना चाहें तो ये सामान्य वर्क स्पेस के मुकाबले कैसा है? आगे फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस का मार्केट किस तरह का दिख रहा है आपको?
ओवरऑल देखा जाए तो इसके कॉस्ट uh, इतनी ज्यादा नहीं है जितनी अज्यूम की जाती है। प्राइमरी रीजन है कि आपकी जो इकोनॉमीज ऑफ स्केल है वो आपको आ जाती है फ्लेक्सिबल ऑफिस प्रोवाइडर के साथ काम करते हुए। थोड़ा डिफरेंस पड़ेगा, 5 से 8% का डिफरेंस पड़ता है, but not to the extent कि सब सोचते हैं बीस, 20 से 30% ये ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है सोल्यूशन। और आई मीन ये दिख ही रहा है सबको, क्योंकि अगर इतनी डिमांड बढ़ रही है तो कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन है, इसीलिए डिमांड बढ़ रही है। नहीं तो पिछले 3 साल में तो हर कंपनी कॉस्ट कटिंग की बात कर रही थी, उसके बावजूद भी अगर डिमांड बढ़ रही है तो उसका मतलब ये इतनी कॉस्ट प्रोहिबिटिव नहीं है कि लोग इसको सोल्यूशन को ना, कंपनी इस सोल्यूशन को अडॉप्ट ना करें।
हम्म। करेक्ट।
ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से almost 70% of the demand हम ऑलरेडी पहुंच चुके हैं। uh, अभी हमारा साल पूरा भी नहीं हुआ। So this is going to be 2024 is going to be a record breaking year and the growth will continue. The growth is not stopping here.
Ramita ji, start to end managed office solutions यानी एमओएस की क्या जिम्मेदारी रहती है और क्या बातें ध्यान रखनी चाहिए अगर हम किसी एमओएस के साथ फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस में डील कर रहे हैं तो?
पर अगर मोटा मोटा देखी जाए तो करीबन 300 कंपनीज ये सोल्यूशन ऑफर करते हैं at various levels, various degrees. कोई कोवर्किंग ऑफर करता है, कोई मैनेज्ड ऑफिस करता है, बट ओवरऑल अगर हम उसको देखा जाए तो मैनेज्ड ऑफिस के ऊपर जिनका फोकस है वो would be about ten, about ten at the most. और उसके अंदर भी जो टॉप 5 हैं they are occupying more than 50% of the 58 million जो हमने बात करी थी। तो 58 मिलियन का 50% is with the top 5 companies who are operating in this space. In terms of क्या सोल्यूशन ऑफर होती है, आपका स्पेस मिलेगी, आपको फिट आउट्स के साथ मिलेगी, आपके इंटीरियर्स होंगे, आपको मैनेज, मैनेजमेंट मिलेगी, बेसिकली जो आपका फैसिलिटीज का स्टाफ है, आपकी जैनिटोरियल स्टाफ, हाउस कीपिंग, वो सारा उसमें इंक्लूडेड होगा। और आपकी इंटरनेट, आपको जो भी सिक्योरिटी चाहिए, आपकी जो भी यूटिलिटीज हैं, बिजली, पानी, सब इंक्लूडेड है इन चीजों में। तो that is the full package solution जो आपको मिलता है, जिसके आपको रिस्पॉन्स में सिर्फ एक सिंगल चेक की पेमेंट आपको करनी पड़ती है। That is how this is structured.
Last part of your question था कि what people need to be on the lookout for. I think जहां पर हमने देखा है is the solution needs absolute clarity कि आपको चाहिए क्या है। अगर आप डेफिनेशन ठीक देंगे कि मेरे को ये ये चाहिए और वो डेफिनेशन डिस्कस होगी और उसकी सारी प्रॉब्लम्स, प्रोज एंड कॉन्स अगर डिस्कस होती हैं तो that becomes more most important, because आपको नहीं तो later on it becomes blame game में चला जाता है, that becomes a big issue.
हम्म।
तो इसीलिए clarity of thought, clarity of solution, clarity of communication becomes very important, क्योंकि कोई और कर रहा है आपके लिए, आप खुद का नहीं कर रहे।
ये अच्छी बात है, इसे plug and play one solution भी आप मान सकते हैं कि आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उन्हें एमओएस को दीजिए और कुछ ही दिन में आपके पास होगा आपकी मनपसंद का रेडीमेड ऑफिस। तो बहुत शुक्रिया करेंगे आपका रमिता जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और फ्लेक्सिबल वर्क स्पेस पर बात करने के लिए। इसी के साथ रुकेंगे एक बहुत ही छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे रियल एस्टेट में नेट जीरो कार्बन की। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है प्रॉपर्टी प्लस में। पूरी दुनिया नेट जीरो कार्बन पर चर्चा कर रही है। कुछ गंभीर देश और कंपनियां इस पर युद्ध स्तर पर काम भी कर रहे हैं। भारत ने कॉप 26 की बैठक में 2070 तक नेट जीरो कार्बन का लक्ष्य हासिल करने का संकल्प लिया है। शो रियल एस्टेट का है तो रियल एस्टेट की बात करते हैं। Energy consumption, transportation, waste production की वजह से रियल एस्टेट कार्बन एमिशन में बड़ा रोल निभाता है। क्योंकि भारत विकासशील देश है, इंफ्रास्ट्रक्चर रियल एस्टेट में भरपूर मांग है, लिहाजा अनुमान है कि आने वाले सालों में यानी 2030 तक भारतीय रियल एस्टेट एक ट्रिलियन डॉलर का हो जाएगा। ऐसे में बारीकी से समझने वाली बात यह है कि क्या जो निर्माण हम होता देख रहे हैं उसमें कार्बन उत्सर्जन को कम करने की कोई कंक्रीट प्लानिंग है या फिर हम सिर्फ अंधाधुंध बेतरतीब निर्माण किए जा रहे हैं। इस पर ध्यान खींचने की कोशिश की है एक रिपोर्ट ने जो जारी की है सेविल्स इंडिया ने। हमारे साथ सेविल्स इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर अरविंद नंदन हैं। अरविंद सर, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर। रिपोर्ट की की फाइंडिंग्स क्या हैं, सबसे पहले तो ये बताइए।
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि ग्रीन हाउस एमिशंस जो हैं वो पिछले आ, कुछ सालों में जब से रिकॉर्ड होना शुरू हुआ है बहुत तेजी से बढ़े हैं और अब उस पर एक जागरूकता आ गई है। लगभग हर देश ने अपनी कमिटमेंट दी हुई है, भारत ने भी अपनी कमिटमेंट्स दी हुई हैं और हम 2030 के आसपास तक के टारगेट के हिसाब से काम कर रहे हैं। अब जो ध्यान देने वाली बात है वो ये कि जो रियल एस्टेट है, रियल एस्टेट अपने आप में बहुत बड़ा कार्बन डाइऑक्साइड का एमिटर है और इसमें भी जो सबसे खास बात जो अक्सर नज़र से चूक जाती है वो ये कि सिर्फ कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस से जो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन होती है उससे कहीं ज़्यादा होती है रियल एस्टेट को रोज़मर्रा की दृष्टि से चलाने में। तो 30 परसेंट होता है सिर्फ कंस्ट्रक्शन से और बाकी का 70 परसेंट होता है डे टू डे रनिंग से। हमने अपने रिपोर्ट में तीन प्रमुख बातें कही हैं जिनसे कि आप एज अ कॉर्पोरेट और या as a government policy maker आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो इन पर हमारा मेन फोकस रहा है। इसके अलावा हमने ये भी कहा है कि कौन से वो राज्य हैं इस, इस देश के जहां पर सबसे ज़्यादा ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन होता आया है।
अरविंद सर, रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर कुल कार्बन उत्सर्जन के लिए कितने बड़े जिम्मेदार हैं?
अगर हम ये जानना चाहें कि रियल एस्टेट कितना कंट्रीब्यूशन करता है या कितना कार्बन एमिशन में कंट्रीब्यूट करता है, तो ये आंकड़ा, इस पर थोड़ा सा डिबेट है, लेकिन फिर भी आंकड़ा काफ़ी बड़ा है। बीस परसेंट या उससे ऊपर की अक्सर इस पर आकलन इसका लगाया जाता है। पर इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमने कि, किस हद तक इस समस्या को पहचान लिया है और इस पर तेज़ी से काम करना शुरू कर दिया है। किस तरह की सर्टिफिकेशंस पे हम काम कर रहे हैं और किस तरह के डीकार्बनाइजेशन के प्रोसेस पे हम काम कर रहे हैं या फिर ग्रीन लीजेस को साइन करने पे काम कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सिर्फ अगर क्वांटिफिकेशन देखें तो रियल एस्टेट जीडीपी को लगभग रियल एस्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर आठ से दस परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है, लेकिन डी कार लेकिन कार्बन एमिशन में कहीं ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। एक आंकड़ा और रखना चाहूँगा दीपक जी बड़ी तेज़ी से, जो ग्लोबल मार्केट है इस समय ग्रीन बिल्डिंग्स का, वो लगभग नौ साढ़े नौ परसेंट की दर से बढ़ रहा है प्रतिवर्ष। लेकिन हमारा इंडिया का जो ग्लो जो मार्केट है ग्रीन बिल्डिंग्स का, वो लगभग बीस परसेंट की दर से बढ़ रहा है। ये जानना भी ज़रूरी है।
अरविंद जी, क्या भारतीय रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर में कार्बन एमिशन को कम करने के लिए कोई कंक्रीट प्लान है?
देखिए, बहुत डिटेल में न जाते हुए मैं ये कहना चाहूंगा कि देखिए, ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफिकेशन सबसे पहला इसमें स्टेप होता है और हमारे पास कम से कम तीन ऐसे प्रोसेसेस हैं जो इंडिया में एप्लीकेबल हैं। एक तो ईसीबीसी है, energy conservation and building code, दूसरा हमारे पास आईजीबीसी है, इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, और तीसरा हमारे पास ग्रीहा है। ये तीनों सर्टिफिकेशंस जो हैं ये बहुत अहम रोल प्ले कर रहे हैं आज की तारीख में। देखिए, देश में इस बार इस समय लगभग सात हजार से ऊपर सर्टिफाइड बिल्डिंग्स हैं और इनका आई सी आईजीबीसी सर्टिफाइड है और इनका बहुत अहम रोल है इन सर्टिफिकेशंस का। तो एक कंपनी के लेवल पर दीपक जी हो गई बात, और दूसरी हो गई एसेट लेवल पे। एसेट लेवल पर काम करना बहुत ज़रूरी है रियल एस्टेट की जब हम बात करते हैं।
अरविंद सर, निर्माण से लेकर यूटिलिटी तक क्या करने की जरूरत है ताकि सही मायने में रियल एस्टेट में कार्बन उत्सर्जन पर लगाम लगे?
देखिए, ये ये बहुत वास्ट इसमें स्टेप्स की ज़रूरत है। तो मैं एक बार फिर ले जाऊंगा आपको अपनी रिपोर्ट की तरफ, और मेरी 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 उम्मीद है कि दर्शक भी उसको देख पाएंगे।
सबसे पहले तो ज़रूरत है कि हम जो भी एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स हैं या जो अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स हैं उनके लिए प्रॉपर सर्टिफिकेशन और हाईएस्ट लेवल ऑफ सर्टिफिकेशन की हम कोशिश करें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि टेनेंट कोलैबोरेशन या यूज़र कोलैबोरेशन होना चाहिए बिल्डिंग्स में, न सिर्फ कंस्ट्रक्शन पर ध्यान हो। आ, हमने अपनी रिपोर्ट में चार प्रमुख बातें कही हैं टेनेंट कोलैबोरेशन के लिए कि शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, आपके गोल्स अलाइन होने चाहिए, डेटा शेयरिंग बहुत ज़रूरी है, फाइनेंशियल इंसेंटिव्स होने चाहिए और साथ में बिहेवियरल यानी कि एक्चुअल यूजेज के चेंज होने चाहिए। तो अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो एक तो आप जो कार्बन एमिशंस हैं उनको आप कंप्लीटली कंट्रोल में रखते हैं और दूसरा भविष्य में होने वाले एमिशंस को आप रेगुलेट कर पाते हैं। तो ये कुछ स्टेप्स हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। वैसे तो ये सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा विस्तृत है, पर अगर संक्षेप में बात करें तो इतना कुछ कम से कम कहा जा सकता है।
रियल एस्टेट जो कि कार्बन उत्सर्जन में करीब 20 फीसदी से अधिक का जिम्मेदार है, ऐसे में अगर हम 2070 तक कार्बन मुक्त होना चाहते हैं तो हमें युद्ध स्तर पर काम करना होगा। कागजी वादों से काम नहीं चलेगा। ग्रीन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट को गंभीरता से लागू करना होगा। डेवलपर्स, ग्राहक, सरकार सबको साथ मिलकर सस्टेनेबल रियल एस्टेट की ओर बढ़ना पड़ेगा। आशा है कि जब कोई नया घर आप खरीदेंगे, नया ऑफिस आप खरीदेंगे या फिर किराए पर लेंगे तो ग्रीन बिल्डिंग के पहलू को भी जरूर सोचेंगे। तो अरविंद सर, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आज प्रॉपर्टी प्लस में इतना ही। बिजनेस की अहम खबरों के लिए बने रहिए Zee Business पर।